हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल पर दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि WhatsApp पे आप कोई भी प्रोफाइल लगाते हैं तो हम बार-बार देखते हैं कि किस-किस ने हमारा एस्टेटस देखा है उसी तरह दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपका WhatsApp पे किस-किस ने प्रोफाइल देखा है यह चीज हम कैसे पता करेंगे चलिए हम इस वीडियो में आपको बताते हैं और दोस्तों वीडियो में आगे तो दोस्तों अप्लिकेशन का नाम जान करके आप इस वीडियो को छोड़के मज जा का साम प्रोफेस नहीं जान पाएगा और आपको कोई फायदा होने वरला है तो दोस्तों सबसे पहले आपको पूरा वीडियो देखना है और एप का सारा प्रोसेस जानना है उस पाद इस अप्लिकेशन का यूज करना है यह एक अप्लिकेशन है वाट्स ट्रेकर चलिए हम पहले इसके बारे में बताते हैं आपको दोस्तों कि इसको यूज आपको देखने को मिल जाएगा यहां पे दोस्तों एक search profile का option दिखेगा यहां पे किसी का number डाल के आप किसी का भी profile देख सकते हैं और यहां पे एक direct chat का option आजाएगा यहां पर किसी का number डाल करके यहां पे यहां पर direct आप message करके किसी से भी आप direct यहां से chat भी कर सकते हैं बात कर लेते हैं man process की जिसके लिए हम यह video बनाए हैं आप लोगों के लिए नीचे की तरफ scroll करना है नीचे की तरफ scroll करने पर यहां पर एक profile visitor का option दिख जाएगा इस पर आपको simple click करना है इस पर click करने के बाद दोस्तों यहां पर आपके contact में जो भी रहेगा उसका नाम और नमबर आजाएगा उसके बाद यहां पर एक और option दिखेगा visited का दोस्तों यहां पर भी आपको जो है कुछ नाम और नमबर दिखेंगे आपके WhatsApp के profile पर जिस जिस ने visit किया है यहां पर दिख जाएगा दोस्तों उसके बाद यहां पर एक option visitor का option दिख जाएगा यहां पर दोस्तों आपको कुछ नाम और नमबर दिख जाएगा तो दोस्तों यह वो लोग है जो आपका WhatsApp का profile देखते हैं तो दोस्तों यहां पे जो है visit और visitor दोनों का option दिख जाएगा यहां से जो है आप बिल्कुल इसली पता लगा सकते हैं कि आपके WhatsApp के profile पे कौन-कौन visit करता है और कौन-कौन visitor है बिल्कुल यह आसानी से यहां से आप पता कर सकते हैं तो यहां पे जो है हम security purpose के वज़ा से नंबर को blur कर दिया है तो दोस्तों यहां से जो है आप बिल्कुल आसानी से पता कर सकते हैं कि आपके WhatsApp का profile किस-किस ने देखा है अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस application को download कहां से करना है तो दोस्तों इस application को download करने के लिए आपको प्ले स्टोर पे चले जाना है watch tracker सर्च मारना है watch tracker सर्च मारने के बाद आपके सामने देख सकते हैं application आ जाएगा तो यह application अगर आपको प्ले स्टोर पे नहीं मिलता है तो हम इस application का link इस video में डाल देंगे लिंक भी अगर आपको काम नहीं करता है अगर हमारे link से भी आप download नहीं कर पाते हैं दोस्तों आपको simple क्या करना है हमारे instagram आपको दिख रहा होगा इस पे जो है आपको message करना है और application का नाम लिख करके आपको भेजना है आपको जो है हमारे instagram पे आपको provide कर दिया जाएगा और दोस्तों हमारे instagram पे आप follow भी कर लिजिए ताकि आपको कोई भी दिक्कत हो कोई भी problem हो तो आप जो हमें instagram पे बता सकते हैं वहाँ पे हम पूरी कोसिस करेंगे कि आपके problem का solve हो दोस्तों आप यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपके लिए helpful होगा दोस्तों वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को like करें चैनल को subscribe कर लें और साथ में bell icon को भी प्रेस कर लें